Hello student, welcome to our youtube channel commerce proficiency. आज की क्लास में हम स्टार्ट करते हैं एक नया topic fixed and variable input या फिर factor of production के रिगार्डिंग। इसे लास्ट क्लास में हमने कवर किया था प्रोडक्शन के रिगार्डिंग, जितना भी कंप्लीट टॉपिक बनता था हमारा। मीनिंग क्या है प्रोडक्शन डिसीजन का, थ्योरी क्या है प्रोडक्शन की, प्रोडक्शन फंक्शन और टाइप्स ऑफ प्रोडक्शन फंक्शन क्या है और लॉ क्या है प्रोडक्शन का। अगर अभी तक आपने लास्ट वीडियोस नहीं देखी, देखिए ताकि आपकी स्टडी में कंसिस्टेंसी बनी रहे। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल commerce proficiency को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कीजिए ताकि जब भी मैं न्यू वीडियोस अपलोड करूं सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास जाए, आप वीडियोस को सबसे पहले देखो और आपकी स्टडी बूस्टअप हो। कवर करते हैं fixed और variable input, जिसे हम factor of production बोलते हैं। तो यहाँ पे हम इसको समझने के लिए एक ओवरव्यू लेते हैं इस कंसेप्ट का। जब भी बच्चों एक प्रोड्यूसर जो होता है, जब भी एक प्रोड्यूसर गुड्स को प्रोड्यूस करता है, गुड्स को प्रोड्यूस करता है, तो यहाँ पे वो गुड्स को प्रोड्यूस करने के लिए यानी कि प्रोडक्शन के लिए दो तरीके के फैक्टर्स का यूज़ करता है। एक तो होते हैं fixed फैक्टर, दूसरे होते हैं हमारे पास वेरिएबल फैक्टर, दूसरे होते हैं हमारे पास वेरिएबल फैक्टर्स। तो यहाँ पे दो तरीके के रिसोर्सेज का जो मतलब फैक्टर्स का जो इस्तेमाल किया था प्रोडक्शन करने के लिए, fixed फैक्टर का और वेरिएबल फैक्टर का। तो हम यहाँ पे देखते होते हैं कि जो हमारे पास फैक्टर्स होते हैं, factor of production होते हैं, वो कौन से होते हैं, जैसे land, labour, capital and entrepreneur. Entrepreneur इन फैक्टर्स का इस्तेमाल करके प्रोड्यूसर गुड्स को प्रोड्यूस करता है। लैंड क्या होती है, ये fixed फैक्टर होती है, इसको मतलब कि एकदम से चेंज नहीं कर सकते शॉर्ट टर्म के अंदर। अगर हम शॉर्ट पीरियड के अंदर फिक्स फैक्टर्स को चेंज करने की कोशिश करें तो नहीं कर सकते। शॉर्ट टर्म के अंदर जो इसलिए चेंज नहीं कर सकते क्योंकि इनके चेंज करने के लिए हमें लॉन्ग टाइम चाहिए होता है। लेबर जो होती है वेरिएबल होती है, अगर हमें काम ज़्यादा लेना, ज़्यादा मजदूर लगा लो, कम लेना तो कम ले लो। तो यहाँ पे हमने जो ये fixed फैक्टर और वेरिएबल फैक्टर है इसको टाइम के कंटेक्स्ट में अगर कवर करें तो टाइम के कंटेक्स्ट में हम कैसे ले सकते हैं, हम बुक में समझते हैं इसको। A firm use many kind of input produce its output. कहते हैं कि एक फर्म को बहुत सारे इनपुट्स का यूज़ करना पड़ता है आउटपुट को प्रोड्यूस करने के लिए। जो फर्म होती है वो जो इनपुट की क्वांटिटी यूज़ करती है वो वेरी मतलब चेंज होती है, तो वैसे भी जो आउटपुट की जो क्वांटिटी होगी वो भी क्या होती है, चेंज हो जाती है। The quantity of some input used are adjustable quickly. कुछ ऐसी क्वांटिटी होती है इनपुट की जिसको हम आसानी से चेंज कर सकते हैं।
यानी कि वो वेरिएबल होते हैं। But other are not easy to adjust, लेकिन कुछ अदर factors of production ऐसे होते हैं जिनको हम आसानी से एडजस्ट नहीं कर सकते क्योंकि वो fixed है। तो ये जो इनपुट और factor of production है इसको हम क्लासीफाई कर सकते हैं, जैसे fixed input और factor of production, यानी कि यहाँ पे जो इनपुट है वो क्या fixed है, जिसे हम factor of production बोलते हैं। कहते हैं fixed input और factor of production इसको डिफाइन कर सकते हैं हम। ऐसे ही fixed factor of production होते हैं जिनकी जो क्वांटिटी होती है उसको हम चेंज नहीं कर सकते शॉर्ट रन के अंदर, जैसे हमने अगर आउटपुट को चेंज करना है, क्योंकि शॉर्ट टाइम बहुत कम टाइम होता है जहाँ पे हम fixed फैक्टर्स को चेंज नहीं कर सकते, क्योंकि fixed फैक्टर को चेंज करने के लिए हमें टाइम चाहिए होता है, तो वो लॉन्ग टर्म में ही उसको चेंज करना पॉसिबल होता है। यहाँ पे कुछ examples हैं fixed input के, जैसे प्लांट होते हैं, शॉर्ट टर्म के अंदर हम प्लांट को एकदम से एक्सटेंड नहीं कर सकते। जो बड़े बड़े इक्विपमेंट होते हैं, मेजर मेन इक्विपमेंट होते हैं, बिल्डिंग होती है, मैनेजमेंट की सर्विस होती है और जो स्किल्ड लेबर की सप्लाई होती है, तो ये हमें शॉर्ट टर्म के अंदर ईजिली अवेलेबल नहीं कर पाते हम इसको। तो इस कारण से शॉर्ट टर्म के अंदर क्या हो जाते हैं, fixed input हो जाते हैं। तो अगर हमें आउटपुट को बढ़ाना है तो हम इस fixed फैक्टर को तो यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि ये तो कांस्टेंट हो जाते हैं। तो फिर उस केस में हमें आउटपुट बढ़ाने के लिए सिर्फ वेरिएबल फैक्टर को जो यूज़ करना पड़ता है। अगर प्रोडक्शन बढ़ाना है तो वेरिएबल फैक्टर को बढ़ा देंगे, अगर प्रोडक्शन कम करें तो वेरिएबल फैक्टर को कम कर देंगे। नेक्स्ट हमारे पास आता है variable input या फिर factor of production. ये variable input और factor of production ये ऐसे variable input होते हैं जिनकी जो क्वांटिटी होती है उसको हम चेंज कर सकते हैं शॉर्ट रन के अंदर। जैसे हमने लेवल ऑफ आउटपुट को चेंज करना होता है, जैसे इसमें एग्जांपल ले लेते हैं हम, इनपुट के अंदर रॉ मटेरियल हो गया और जो लेबर हो गई है। अगर हमें ज़्यादा प्रोडक्शन करना, ज़्यादा रॉ मटेरियल यूज़ कर लेंगे, ज़्यादा लेबर का यूज़ कर लेंगे। अगर हमें कम प्रोडक्शन करना है, कम रॉ मटेरियल का यूज़ कर लेंगे और कम लेबर का जो यूज़ कर लेंगे। तो यहाँ पे fixed input और variable input का जो कंसेप्ट हमारा बनता है। एक एग्जाम्पल की हेल्प से इसको हम समझने की कोशिश करते हैं कि क्या रोल रहता है fixed और variable input का। जिसमें एग्जाम्पल लेते हैं कि मान लो कि एक फर्म है जो प्रिंट करती है एक हज़ार बुक्स को डेली प्रिंट कर देती है। अगर फर्म चाहती है कि दो हज़ार बुक्स को डेली प्रिंट किया जाए तो क्या करेगी? कहता certainly it will need more factor production, तो उसको factor of production ज़्यादा करने पड़ेंगे use. But it will not be possible to increase some factor immediately, लेकिन कुछ फैक्टर्स ऐसे होते हैं जिनको इमीडिएटली शॉर्ट टर्म के अंदर बढ़ाया नहीं जा सकता। जैसे एग्जांपल के लिए प्रिंटिंग प्रेस हो गई है, बिल्डिंग हो गई है, तो ये तो कांस्टेंट रहेंगे शॉर्ट टर्म के अंदर क्योंकि ये फैक्टर क्या है, fixed फैक्टर है। तो इफेक्ट क्या पड़ेगा, अगर प्रोडक्शन को बढ़ाना तो बुक्स के प्रोडक्शन को बढ़ाने के लिए सिर्फ हम उन्हीं फैक्टर्स को बढ़ा सकते हैं जिनकी सप्लाई इजीली क्या कर सकते हैं हम इंक्रीज कर सकते हैं, जैसे लेबर, पेपर एटसेट्रा। अगर हमें आउटपुट को बढ़ाना है तो हम ज़्यादा लेबर को यूज़ कर लेंगे, ज़्यादा पेपर्स को यूज़ कर लेंगे, जिससे आउटपुट बढ़ जाएगा। Such factors are called variable factor, क्योंकि इनको क्या बोलते हैं हम वेरिएबल फैक्टर बोलते हैं, क्योंकि इस फैक्टर्स को हम शॉर्ट टर्म के अंदर भी इजीली चेंज कर सकते हैं। इन द अबव एग्जाम्पल कहते हैं इस एग्जाम्पल के अंदर जो प्रिंटिंग प्रोसेस है और जो बिल्डिंग रिप्रेजेंट करता है fixed factor of production को, तो यहाँ पे जो इसमें प्रिंटिंग प्रेस का इस्तेमाल किया जाना है, बिल्डिंग का इस्तेमाल किया जाना है, वो फिक्स्ड फैक्टर होते हैं, जबकि जो लेबर और हमारे पेपर होते हैं ये वेरिएबल फैक्टर होते हैं, क्योंकि इसको हम आसानी से चेंज कर पा रहे हैं। It may be noted that fixity and variability of input depend on the time period. तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जो फैक्टर का fixed होना या वेरिएबल होना किसके ऊपर डिपेंड करता है, उसके टाइम पीरियड के ऊपर डिपेंड करता है। आई होप कि आपको ये कंसेप्ट समझ में आ जा आ गया होगा बच्चों कि फिक्स इनपुट क्या होते हैं और variable input क्या होते हैं। फिक्स इनपुट वो होते हैं जिनको शॉर्ट टर्म के अंदर हम इजीली चेंज नहीं कर पाते, fixed है वो। variable input वो होते हैं जिनको शॉर्ट टर्म के अंदर हम इजीली चेंज कर सकते हैं अगर आउटपुट के लेवल को बढ़ाना होता है। फिक्स फैक्टर में हमारे पास आ जाता है जैसे प्लांट, मेजर इक्विपमेंट, बिल्डिंग आ गई है, मैनेजमेंट की सर्विस हो गई है, स्किल लेबर की सप्लाई हो गई है। variable input में हम ले लेते हैं जैसे कच्चा माल जो यूज़ किया जाता है और जो लेबर की सर्विस होती है। फिक्स फैक्टर को चेंज करना शॉर्ट टर्म में इम्पॉसिबल होता है क्योंकि इसको चेंज करने के लिए टाइम चाहिए होता है। वेरिएबल फैक्टर को हम इजीली शॉर्ट टर्म के अंदर चेंज कर सकते हैं क्योंकि ये हमें इजीली अवेलेबल होता है शॉर्ट टर्म के अंदर भी। तो यहाँ पे कहते हैं कि अगर एक फैक्टर है जो इनपुट यानी कि factor of production को हम फिक्स बोल सकते हैं या वेरिएबल बोल सकते हैं, तो ये डिपेंड करता है टाइम पीरियड के अंदर। टाइम के बेस पे हम उसको डिफाइन करते हैं कि fixed है या फिर ये वेरिएबल है। तो टाइम पीरियड के हिसाब से इसके कंसेप्ट को समझने की कोशिश करते हैं हम। टाइम के अगर बेस पे कवर करते हैं इसको, दो टाइप का हमारा टाइम पीरियड होता है, एक होता है शॉर्ट पीरियड, एक होता है लॉन्ग पीरियड। शॉर्ट पीरियड या शॉर्ट रन ऐसा टाइम पीरियड होता है जहाँ पे टाइम क्या होता है हमारे पास शॉर्ट होता है। तो यहाँ पे कुछ फैक्टर्स ऐसे होते हैं जिनको ईजिली हम चेंज कर सकते हैं आउटपुट को बढ़ाने के लिए, जिसे हम वेरिएबल फैक्टर बोल देते हैं। कुछ फैक्टर्स ऐसे होते हैं जिनको शॉर्ट टर्म के अंदर हम चेंज नहीं कर पाते हैं आसानी से, तो वो होते हैं फिक्स्ड फैक्टर्स। तो कहते हैं शॉर्ट रन डिफाइन किया जाता है, एक ऐसा पीरियड होता है जहाँ पे टाइम जो होता है वन और मोर फैक्टर्स कहते हैं, इसके अंदर एक या एक से ज़्यादा फैक्टर क्या होता है प्रोडक्शन या इनपुट के fixed होते हैं और अदर क्या होते हैं वेरिएबल होते हैं। शॉर्ट टाइम इतना कम टाइम होता है कि जहाँ पे हम सिर्फ वेरिएबल फैक्टर्स को इजीली चेंज कर सकते हैं, अगर आउटपुट को बढ़ाना होता है तो फिक्स्ड फैक्टर को तो हम चेंज नहीं कर पाते। तो वहाँ पे टाइम पे बेस पे हम इसको डिटरमाइन कर सकते हैं कि टाइम के बेस पे हम इसलिए इसको डिटरमाइन कर सकते हैं क्योंकि जो फैक्टर्स होते हैं उसको शॉर्ट टाइम के अंदर जिसको मैं ईजिली चेंज नहीं कर पाता तो fixed बन जाते हैं, जिसको मैं शॉर्ट टाइम के अंदर चेंज कर देते हैं तो वो कौन से बन जाते हैं वेरिएबल फैक्टर बन जाते हैं। कि therefore a change in output must be accomplished, कहता है कि अगर मुझे आउटपुट को चेंज करना है तो किसकी हेल्प से कर सकती हूँ change in the use of variable input. सिर्फ मैं किसकी हेल्प से करूँगी चेंज आउटपुट को, इनपुट जो variable input होते हैं उसमें चेंज करके हम अपने आउटपुट का जो चेंज कर सकते हैं। अगर अदर वर्ड्स की बात की जाए तो शॉर्ट रन यहाँ पे दोनों जो variable input होते हैं जो fixed input होते हैं होते दोनों ही यहाँ पे यूज़ किए जाते हैं।
जैसे producers wish to expand output, कहता है अगर एक प्रोड्यूसर चाहता है अपने आउटपुट को बढ़ाना शॉर्ट रन के अंदर, तो यहाँ पे उसको सिर्फ जो रॉ मटेरियल हो गया या जो वर्कर के काम करने के जो घंटे होते हैं, लेबर आवर होते हैं एग्जिस्टिंग प्लांट के ऊपर, इक्विपमेंट के ऊपर, उसको वो बढ़ाने पड़ेंगे। यानी कि सिर्फ वेरिएबल फैक्टर को बढ़ा करके एक प्रोड्यूसर क्या कर सकता है, अपने प्रोडक्शन के आउटपुट लेवल को बढ़ा सकता है। सिमिलरली कहते हैं they wish to reduce output, कहता है अगर वो शॉर्ट रन के अंदर प्रोडक्शन को कम करना चाहते हैं तो रॉ मटेरियल को और जो अपने वर्कर्स होते हैं उनको कुछ वर्कर्स को हटा दिया जाएगा, जिससे अपने आउटपुट को वो कम कर सकता है producer. But they can not immediately discharge building, लेकिन इमीडिएटली जो बिल्डिंग होती है या प्लांट होता है उसको हम बंद नहीं कर सकते। थ्रू इट्स यूज़ में फॉल टू जीरो, यानी एकदम से हम उसको बंद नहीं कर सकेंगे जो भी हमारे fixed फैक्टर्स होते हैं, लेकिन वेरिएबल फैक्टर को जरूर हमें यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। अगर हम इसको समअप करके समझना चाहें तो कैसे समझ सकते हैं कि जो हमारे पास शॉर्ट रन होता है, शॉर्ट रन होता है इसमें भी हम प्रोडक्शन करने के लिए जो प्रोडक्शन होता है, प्रोडक्शन करने के लिए दोनों फैक्टर का इस्तेमाल करते हैं, fixed फैक्टर्स का और वेरिएबल फैक्टर्स का, यानी कि दोनों टाइप के फैक्टर्स को हम यूज़ करके जिसको प्रोडक्शन को करेंगे। Fixed फैक्टर में हमारे पास बिल्डिंग्स आ जाती है, बिल्डिंग आ गई है, और जो हमारे पास मेजर इक्विपमेंट होते हैं, इक्विपमेंट हो गए हैं, और भी हमारे पास अदर जो प्लांट्स वगैरह होते हैं। वेरिएबल में हम ले लेते हैं लेबर हो गई है, ऐसे रॉ मटेरियल होगा जिसको हम चेंज कर सकते हैं आसानी से रॉ मटेरियल। तो शॉर्ट रन ऐसा कम टाइम होता है जहाँ पे अगर मुझे आउटपुट को बढ़ाना होता है, यानी कि अगर एक प्रोड्यूसर चाहता है कि आउटपुट को बढ़ाए तो वो आउटपुट को बढ़ाने के लिए fixed फैक्टर को तो चेंज नहीं कर सकता, क्योंकि fixed फैक्टर क्या है, टाइम ज़्यादा चाहिए उसको चेंज करने के लिए। Fixed फैक्टर हो जाते हैं कांस्टेंट, क्योंकि शॉर्ट रन में एकदम से बिल्डिंग, प्लांट या फिर मेजर इक्विपमेंट को चेंज करना मुश्किल हो जाता है। तो आउटपुट बढ़ाने के लिए फिर एक प्रोड्यूसर क्या करेगा, वेरिएबल फैक्टर को यूज़ करेगा, वेरिएबल फैक्टर का जो यूज़ करेगा। अगर आउटपुट बढ़ाना तो वेरिएबल फैक्टर को बढ़ा देगा, जिसमें रॉ मटेरियल की क्वांटिटी बढ़ जाएगी, लेबर के वर्किंग आवर्स बढ़ जाएंगे या फिर नई लेबर का जो अपॉइंट कर ले जाएगा। अगर आउटपुट को कम करना होता है, अगर मान लो कि शॉर्ट टर्म के अंदर आउटपुट को कम करना चाहता है प्रोड्यूसर, तो जो फिर वेरिएबल फैक्टर्स होते हैं, वेरिएबल फैक्टर्स होते हैं उनको क्या कर देगा, कम कर देगा, क्योंकि आउटपुट कम करने के लिए वेरिएबल, वेरिएबल फैक्टर को कम कर दिया, आउटपुट को बढ़ाने के लिए वेरिएबल फैक्टर को बढ़ा दिया। लेकिन fixed फैक्टर को हम चेंज नहीं कर पाते क्योंकि हमारे पास जो टाइम पीरियड क्या है बहुत ही कम है, शॉर्ट रन में है ये। तो यहाँ पे जब हम इसको क-, कंसीडर करते हैं तो इसके लिए एक लॉ बनाया गया अलग से, तो उसको क्या नाम दिया गया, लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन बोला गया है, लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन इसको जो नाम दिया गया, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ वेरिएबल फैक्टर को चेंज करके हम क्या कर रहे हैं, आउटपुट को बढ़ाएं या कम कर रहे हैं। नेक्स्ट हमारे पास जो पार्ट बनता है वो बनता है लॉन्ग रन का। लॉन्ग रन में भी हम प्रोडक्शन करने के लिए क्या करते हैं, प्रोडक्शन करने के लिए दोनों ही तरीके के फैक्टर्स का यूज़ करते हैं। Fixed फैक्टर्स भी आ जाते हैं इसके अंदर, fixed फैक्टर्स भी आते हैं और वेरिएबल फैक्टर्स भी है जो आते हैं।
वेरिएबल फैक्टर, यानी इन दोनों टाइप के फैक्टर्स का इस्तेमाल करके हम क्या करते हैं, प्रोडक्शन को बनाते हैं, यानी कि आउटपुट करते हैं। फिक्स फैक्टर में प्लांट आ गई है, मशीनरी आ गई है और जो मेजर इक्विपमेंट्स हो गए हैं वो सारे आ जाते हैं। वेरिएबल में रॉ मटेरियल आ गया, रॉ मटेरियल का इस्तेमाल करके प्रोडक्शन किया जाता है, लेबर्स आ गई है। इस तरीके से हम इसका यूज़ करके करते हैं। लेकिन लॉन्ग रन इतना हमारे पास इनफ टाइम होता है, पर्याप्त समय होता है कि यहाँ पे मैं फिक्स्ड फैक्टर को भी आसानी से चेंज कर सकती हूँ, क्योंकि लंबा टाइम है मेरे पास, आसानी से नया प्लांट लगा सकते हैं, आसानी से नई मशीनरी ला सकते हैं। तो यहाँ पे सारे के सारे फैक्टर, चाहे वो fixed हो चाहे वेरिएबल हो, तो क्या कहलाते हैं, ये वेरिएबल फैक्टर बन जाते हैं। इसको मैं चेंज कर सकती हूँ। ये क्या होता है, वेरिएबल बन जाते हैं, यानी कि यहाँ पे लॉन्ग रन के अंदर हम fixed फैक्टर को भी क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, वेरिएबल फैक्टर को भी चेंज कर सकते हैं। क्या करने के लिए, आउटपुट को बढ़ाने के लिए। तो यहाँ पे दोनों के दोनों फैक्टर्स को हम चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पे fixed और वेरिएबल फैक्टर है जो दोनों ही चेंज होते हैं। तो यहाँ पे इसको चेंज करके जब हम अपने आउटपुट में चेंज करेंगे तो इसको क्या बोला जाता है, रिटर्न टू स्केल नाम दिया गया इसको, रिटर्न टू स्केल। यानी यहाँ पे हम स्केल, पूरा स्केल ही क्या कर देते हैं, चेंज कर देते हैं जो प्रोडक्शन का होता है हमारे पास। बुक में इसके एक्सप्लेनेशन क्या कहते हैं, कवर करते हैं इसे हम। लॉन्ग पीरियड और लॉन्ग रन कहते हैं। लॉन्ग पीरियड और लॉन्ग रन ऐसे डिफाइन किया गया, ऐसा पीरियड होता है जहाँ पे इतना टाइम मिल जाता है कि सारे जो factor of production होते हैं, इनपुट होते हैं, वो क्या होता है, वेरिएबल हो जाते हैं, जहाँ पे हम सभी factor of production को ईजिली चेंज कर सकते हैं। लॉन्ग रन में जो फैक्टर्स होते हैं वो चेंज कर सकते हैं क्वांटिटी उसकी, और जो there are no fixed factor, यहाँ पे कोई भी फैक्टर फिक्स नहीं रहता क्योंकि fixed फैक्टर को भी हम लॉन्ग रन के अंदर आसानी से चेंज कर सकते हैं। In other word long period refer to that period कहते हैं लॉन्ग पीरियड ऐसा पीरियड होता है जहाँ पे which the quantity of all factor can be increase और डिक्रीज, यहाँ पे हम सभी के सभी फैक्टर्स की क्वांटिटी को बढ़ा सकते हैं और कम कर सकते हैं। Thus there is a no distinction between fixed and variable factor in the long run. तो लॉन्ग रन के अंदर कोई फ़र्क नहीं होता fixed फैक्टर के बीच में और वेरिएबल फैक्टर के बीच में, क्योंकि सारे के सारे फैक्टर्स क्या होते हैं, चेंज हो जाते हैं, वेरिएबल बन जाते हैं। एडजस्टमेंट बिटवीन कहता है अगर मैंने इसको एडजस्ट करना है, factors can be easily brought about in the long run, तो आसानी से मैं फैक्टर्स को, सभी फैक्टर्स को चेंज कर सकती हूँ। Thus the size of plant which is usually fix in the short period can be varied in the long period. तो जो मेरे पास fix factor short term में मैं चेंज नहीं कर पाई थी, उन fixed फैक्टर को भी हम लॉन्ग टर्म के अंदर क्या कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं। तो इस कारण से जो स्केल ऑफ प्रोडक्शन है वो चेंज हो जाता है सिर्फ किस में, लॉन्ग पीरियड में, क्योंकि यहाँ पे तो सिर्फ वेरिएबल फैक्टर का ला लागू होता है, जिसे हम लॉ ऑफ वेरिएबल प्रोपोर्शन बोलते हैं। यहाँ पे जो ला लागू होता है, यहाँ पे जो ला लागू होता है उसको बोलते हैं स्केल ऑफ लॉ ऑफ, यानी कि रिटर्न टू स्केल है जो हमारा ला बन जाता है। लॉन्ग रन में कहता है जो नॉर्मल पीरियड होता है ये एसोसिएट जुड़ा होता है किसके साथ, change in scale of production, क्योंकि यहाँ पे पूरे ओवरऑल स्केल को हम चेंज कर सकते हैं प्रोडक्शन के। But the basic technology of production assume to be constant, लेकिन जो बेसिक टेक्नोलॉजी होती है उसको हम क्या मान के चलते हैं, कॉन्स्टेंट मान के चलते हैं। दोबारा कहते हैं अगर लॉन्ग रन की बात की जाए तो ये रिलेटेड है किससे, ऑपरेटिंग ऑपरेशनल टाइम से।
यानी कि अगर हम इसके ओवरऑल इसकी समअप करने की बात करें तो यहाँ पे लॉन्ग पीरियड के अंदर शॉर्ट रन के अंदर जो फैक्टर फिक्स थे वो लॉन्ग टर्म के अंदर वो भी वेरिएबल हो जाते हैं। यानी कि जितने भी factor of production हम यूज़ करते हैं लॉन्ग रन के अंदर वो सारे वेरिएबल हो जाते हैं। तो हम सभी के सभी इनपुट को यूज़ करके हम अपने आउटपुट लेवल को बढ़ा सकते हैं। तो यहाँ पे वेरिएबल फैक्टर्स हो जाते हैं सारे, जिसके कारण से यहाँ पे पूरा जो स्केल होता है प्रोडक्शन का वो बढ़ जाता है। तो इसको हम ला को नाम देते हैं return to scale. I hope बच्चों के इस कंसेप्ट जो आपको समझा गया होगा। नेक्स्ट क्लास में हम कवर करेंगे वेरिएशन ऑफ आउटपुट यानी कि प्रोडक्ट इन शॉर्ट रन में, जिसके अंदर कंसेप्ट करेंगे हम कवर टोटल प्रोडक्ट का, एवरेज प्रोडक्ट और मार्जिन प्रोडक्ट। ऐसे ही रेगुलर वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल commerce proficiency को subscribe, like and share करें।